हेलो एब्रिवान तो आज हम इस वीडियो के द्वारा कुछराथ बोड का संस्कृत जो की क्लास नाइन्थ का है इसके चाप्टर नमबर फिप्टीन सू दुरलभा सर्व मनोरिमा वानी एसी वानी बहुत ही कम है दुरलभ है जो सबको अच्छी लगे सबको पसंद आए तो ये इस चाप्टर का पार्ट वन है जिसमें हमने इस चाप्टर के कुछ हिसों को लिया है बाकी बचे हुए हिसों को हम पार्ट तू में कम्प्लीट करेंगे तो आईए इसे हम स्टार्ट करते हैं 6. Sब्स्तार्ट तूं करेंगे चाहिए जीन in the 20th century, because of influence of western language, the essay as a literary form, made an entry into the regional language of India and became widespread. During this period, scholars of Sanskrit wrote many essays on both traditional as well as modern topics. topics with the passage of time these essays found a place in Sanskrit language academics also 20 वी शताबदी के प्रारंब में हमने देखा कि जो पश्यमी भाशाओं के प्रभाव के कारण साहित्यक यानि लिट्रेचर में निबंधों ने ऐसे ने अपना एक स्थान बनाया तो साहित्यक रूप में निबंध ने भारत की शेत्री भासाओं में प्रवेश किया और यह व्यापक हो गया बढ़ता ही गया इस समय में संस्कृत के विद्वानों ने भी पारंपरिक और आधुनिक दोनों ही विश्यों पर अनेक निबंध लिखे अनेक ऐसे लिखे जैसे जैसे समय बीता इन निबंधों को संस्कृत भाषा के सिक्षा विद्व में भी जगा मिल गई Among the Sanskrit essayistists, Pandit Charudas Shastri is a well-known name. He has written beautiful collection of essays in Sanskrit called Prastavatarangini. Here is presented an edited version of his essay titled Sudurlubha Sarvamanuramavani. यहां पर पताया गया है कि संस्कृत निबंदकारों में पंडित चारुदत शास्त्री एक जाना पहचाना नाम है. उन्होंने संस्कृत में प्रस्तावरंगिणी नामक निबंदों का एक सुंदर संग्रह किया कलेक्शन है. उन्होंने अपने निबंद Sudurlubha Sarvamanuramavani का संपादित संसकरण भी हमारे सामने प्रस्तत किया है. The main idea presented in the essay is that there are various kinds of people in this world. The taste and interest of everyone is not the same. As a result, it is difficult to have a speech which can win over everybody. Hence, it is not necessary that every poem or writing will be liked by everybody. With speech also, it is the same. Hence, we should speak in such a way that everybody likes to listen to it and also see that it does not hurt anyone. Of course, such people are in it rare. यहां पर बताया गया है कि इस निबंद में प्रस्तत मुख्य विचार यह है, बताया यह गया है, किस दुनिया में अलग-अलग प्रकार के लोग रहते हैं. सबकी पसंद, सबकी रुची एक जैसी नहीं होती. नतीजतन ऐसा होता है कि ऐसा भासन होना, मुश्किल ऐसा स्पीच होना बहुत जाला कठीन होता है, जो सबको पसंद आए. अता यह आवशक नहीं है कि प्रते कविता या रचना सभी को पसंद आए ही. वाणी के साथ भी ऐसा ही होता है. इसलिए हमें इस तरह बोलना चाहिए कि हर को इसे सुनना पसंद करें. और यह भी देखें किसे किसी को ठेस ना पहुँचे, किसी को किसी प्रगार का हर्ट ना हो. और ऐसे लोग हमें जिसकी वाणी सबको पसंद आए, ऐसे लोग हमें बहुती कम मिलते हैं. दुरलब है नेक्स्ट है लोके यदस्तु एकश्मे रोचते तदन्यस्मे न रोचते इत्यस्त विचितर रोची रहम संचारा एकश्मिन परिवारे जाता नम समाचारण विचारणाम जनानाम अपी भिन्ना भिन्ना रोचिरम भवती किम्पुन विविन्नेशु परिवारेशु उत्पना नाम जनानाम वारता समाना पित्रिकेशु पुत्रेशु कश्चित मधूरं रोचियते कश्चित लवणं कश्चित चामलं रस्मिती एवं ही कशित काव्यम रस्यती, कशित नाट्यम, कशित शिल्पम, कशित गणीतम एव मेव कशित शिरंगारा, प्रियो भवती, कशित वीर, कश्मेचित करुणा, कश्मेचित चाहस्य रस यहां पर बताया गया है कि इस दुनिया में जो चीज एक व्यक्ति को पसंद आती है वो दूसरे को पसंद नहीं आती इसलिए यह दुनिया विभिन स्वादों के लोगों से भरी हुई है सबके रुची अलग है सबके टेस्ट अलग है एक ही परिवार में आप देखेंगे कि जन्म लेने वाले समान वेभार और विचा रखने वाले व्यक्तियों का स्वाद भी अलग होता है सोच एक जैसी होगी वेभार एक जैसा होगा लेकिन दोनों का टेस्ट अलग होगा दोनों का स्वाद अलग होगा तो विबिन प्रकार के परिवारों में जन्म लेने वालों के बारे में तो क्या ही कहा जा सकता है यहां ये भी बताया गया है कि एक ही माता पिता वाले बच्चों में भी किसी को मिठा पसंद होता है किसी को नमकीन, किसी को खटा पसंद होता है वास्तों में इसी प्रकार किसी को कवीता पसंद होता है, किसी को नाटक, किसी को मुर्तिकला और किसी को गनित अच्छा लगता है इसी तरीके से किसी को स्रिंगार, किसी को वेजता, किसी को करोणरस, किसी को हासरस ये साहित्यका सबको शौक होता है, सबके पसंद अलग-अलग होते है विरलेही यानि बहुत कम लोगों को ही विबत्सरस, विबत्सरस यानि ग्रेणा का भाव भी अच्छा लगता है बहुती कम ऐसे लोग होते हैं जिनको घ्रेणा का भाव भी अच्छा लगता है इस प्रकार से हम देखते हैं कि पसंद सबकी अलग-अलग स्थापित हो जाती है सबकी पसंद अलग-अलग होती है जरूरी नहीं है कि एक के द्वारा जो चीजे पसंद की जाए वो दूसरे के द्वारा भी वही चीज उसको पसंद आए सो इस वर्ल इस फुल अलग-अलग प्रकार के लोगों से ये वर्ल भरा हुआ है Persons born in the same family having similar manners and thoughts also have different tastes What can be said of those born in different kinds of families जब एक परिवार में जन्म वाले similar manner में हो, similar thought हो उसके बाद भी दोनों के tastes अलग होते हैं तब तो अलग-अलग परिवार में जन्म लेने वाले लोगों के बारे में कहना ही क्या Among the children having the same parents one likes sweet, one likes salty and one likes sour Indeed, in the same way someone likes poetry, someone drama, someone likes sculpture and someone likes mathematics In the same way someone is fond of shrengar, erotic, someone, some of heroism, some of pathos and some of comic or humorous literature A very rare person likes the sentiment of disgust also, thus the variety of liking is established तो यहां पर यही बताया गया है कि same family में जन्म लेने वाले similar manner हो, similar thought हो जब उनकी person, उनके taste अलग-अलग होते हैं तब तो अलग-अलग परिवार में जन्हों ने जन्म लिया है, उनकी बारती क्या कहीं जा सकती है एक ही परिवार में अलग-अलग बच्चे जो होते हैं किसी को मिठा पसंद होता है, किसी को salty, किसी को खटा उसी तरीके से किसी को कविता पसंद है, poetry, किसी को drama पसंद है, किसी को sculpture, मुर्तिकला पसंद है किसी को गणित पसंद है, किसी को स्रिंगारस, किसी को वीररस, किसी को हासे रस इसी प्रकार से कहा गया है कि बहुत ही ऐसे कम लोग देखने को मिलते हैं जिनको घ्रिणा वाली चीजे पसंद हो बिभद सरस पसंद हो तो अलग-अलग प्रकार के लोग हमें मिलते हैं और अलग-अलग उनका टेस्ट भी होता है हम देखते हैं कि ऐसा होने पर एक विशेज प्रकार की वानी सभी की मन को प्रसंद नहीं कर सकती यह खलू आरशेण संस्कारेण संस्कृतो भवती जो मुनियों के प्रभाव से ढाला हुआ है वह कोमल और सीधी वानी को पसंद करता है तसमे मृद्वी रजवी च वानी रोचते नातू करकसा कुटीला वर जो मुनियों के संगत में रहा है वह कोमल और सीधी वानी को पसंद करता है उन्हें कठोरों तेडे वानी जो होते हैं वो उनको पसंद नहीं आते अतह एतै स वार्ता वसरे एता द्रिशी वानी एव उचिता भवती परन्तु यह जड़ दुरवश नरत अलसा च सेवका भवती इसलिए यहां पर बताया है कि अता इनसे बाचित करते समय सरलों सीधी वानी ही उचित होती है कठोर और तेड़ी लोगों से लेकिन जब हम देखते हैं कि नौकर जो है वो सुस्त हो आलसी हो या उसमें बुरी आदते हो तो उसका जो मालिक होता है वो उसके सामने कठोर शब्द कहता है और उसे काम में लगाता है और अपना काम करवाता है उसे अर्थात अपने विशेश की पूर्ती करवाता है यहां पर पताया है एक ऐसा होने पर भी विशेश प्रकार की वानी सभी को प्रसंद नहीं करती He who is moulded by the influence of the sages like soft and straight speech but won't like harsh and crooked one So while conversing with these only such simple and straight speech will be proper But when the servant is dull, lazy and addicted to wise or evil habits, his master usually employs harsh words and engages him in work and gets his own work done और purpose served तो यहां पर पताया गया है कि मुनियों के संगती में रहने वाले लोग कोमल सीधी वानी बोलते हैं और इनसे विपरेत लोग कठोर तेड़े चीजों को और यह जो लोग सीधी वानी बोलते हैं, कोमल बोलते हैं यह लोग कठोर तेड़े को पसंद नहीं करते हैं अता इनसे बात्चित करते समय ऐसी ही वानी हमें बोलनी चाहिए लेकिन हम देखते हैं कि अगर किसी का नौकर सुस्त हो, आलसी हो, बुरी आदते हो तो उसका जो मालिक होता है वो उससे कठोर शब्दों में बात करता है ताकि वो उसका काम करे और वो उससे अपना काम निकलवा सके अपना उदेश वो पूरा कर सके तो इसमें हमने देखा कि किस प्रकार से हर एक लोग संसार में अलग-अलग है, सबके टेस्ट अलग है तो उमीद है आपको यहां के यहां तक के स्टोरी समझ में आई होगी तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सबस्क्राइब करना, कमेंट करना ना भूले, थैंक यू